हालेलुया, स्वागत है आप सब का मेरी भवश्यवानियों की पुस्तक में तो आईए हम आज के पवित्र वचन को पढ़ेंगे जो की परमेश्वर की दासी पास्टर सोनिया यूसुफ नलूला जी के द्वारा लिखा गया है परमेश्वर की सिद इच्छा जैसा की यर्मिया की पुस्तक अध्याई 29 उसकी 11 आयत में लिखा है यहवा की यह वानी है कि जो कलपनाएं मैं तुम्हारे विशे करता हूँ उन्हें मैं जानता हूँ वे हानी की नहीं वरन कुशल ही की हैं और आंत में तुम्हारी आशा को पूरी करूंगा मेरे प्रियों परमेश्वर की आपके जीवन के लिए एक सिद इच्छा है परमेश्वर के पास आपके लिए कोई भी दूसरी योजना नहीं है लेकिन जब एक इंसान परमेश्वर की योजना पर खड़ा नहीं रह पाता तो वह उस दूसरी योजना में चला जाता है जहां पर परमेश्वर की आशीशे तो होती हैं लेकिन साथ में दुख और मुसीमतें भी होती हैं लेकिन जो योजना और स्थान परमेश्वर आप के लिए ठहराता है उसमें आपको सिरफ आशिशें और उचाईयां ही मिलती हैं मेरे प्रियों आपको परमेश्वर की सिद इच्छा को अपने जीवन में पूरी करने के लिए मजबूत विश्वाश की जरूरत होती है क्योंकि जब आप परमेश्वर की सिद इच्छा में परवेश कर रहे होते हैं तो वैस समय आसान नहीं होता क्योंकि उस समय आपके जीवन में नकरात्मक परिस्थितियां आती हैं और आपका बहुत ज़्यदा विरोध होता है ताकि आप उस सिद इच्छा से दूर हो जाएं लेकिन जब आप मुसीबतों का सामना करते हुए आगे बढ़ते हैं तो फिर आप परमेश्वर की सिद इच्छा को पूरी करते हैं मेरे प्रियों जब आप पहला राजाओं की पुस्तक अध्याय 13 को पूरा पढ़ते हैं तो लिखा है कि परमेश्वर का एक नभी यहूदा से बेतेल को गया और परमेश्वर के कहने के अमसार राजा यरुबाम को परमेश्वर का संदेश सुनाया जो बेतेल के विरुद थ तब राजा यरुबाम ने क्रोद में आकर अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाया और उसका हाथ उसी समय सूख गया जड़ा सोचें कि जैसे ही राजा ने हाथ बढ़ाकर अपने लोकों को कहा कि पकड़ लो से तो उसका हाथ उसी समय सूख गया परमेश्वर का आत्मा इतना उ उस नभी से कहा था कि तू रास्ते में आते जाते समय ना तो कुछ खाना और ना कुछ पीना और जिस रास्ते से तू जाएगा उसी रास्ते से वापिस मत आना। जब वे नभी दूसरी रास्ते से वापिस आ रहा था तो एक बुड़े नभी ने उसका पीछा करके उसे कहा कि परमेश्वर ने मुझसे कहा है कि तू मेरे संग चले और खाए पिये वे परमेश्वर का जन जिसे परमेश्वर ने राजा के पास भेजा था वे परमेश्वर की सिद इच्छा में नहीं रहा, उसने बुड़े नभी के साथ जाकर खाया और पिया, तब परमेश्वर ने उससे कहा कि क्या मैंने तुझे रास्ते में खाने पीने से मना नहीं किया था, तुने मेरी बात नहीं मानी, इसलिए तु जीविद नहीं लोटेगा, और जब रास्ते में वापिस आ रहा था तो एक शेर ने उसके गदे को छोड़ा और उसको मार डाला अगर शेर किसी को मारता है तो वैं खाने के लिए ही मारता है लेकिन शेर ने उसको खाया नहीं क्योंकि उस नभी का शेर के द्वारा मरना परमेशर की और से सजा थी क्योंकि वैं परमेशर क आपको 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 शरक्षित रखेगा आमेन परमेशर आप सब को आज के वचन के उपर मनन करने के द्वारा आशिशित करें आमेन आपको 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